नमस्कार बहनों, स्वागत है फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बहनों, आज के इस विशेषांक में हम बात करने वाले हैं चेहरे की झाइयों के बारे में। जी हाँ बहनों, चेहरे पर दाग धब्बे और झाइयाँ सुंदरता को खराब करने का काम करते हैं। खास तौर पर झाइयाँ होने से चेहरों की रंगत आसमान लगने लगती है, खराब लगने लगती है। चेहरे पर पड़े ये हल्के रंग के दाग से स्किन समय से पहले ही बूढ़ी लगने लगती है। ऐसे में इससे परेशान बहुत सी बहनें ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करती है, मगर बहुत बार इसका सही रिजल्ट नहीं मिल पाता है। ऐसे में इस परेशानी से बचने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों को अपनाकर आप चेहरे की झाइयां को दूर कर सकते हैं। बहनें, कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जिसका उपयोग करने से आपको दस से पंद्रह दिनों में ही रिजल्ट साफ देखने को मिलेगा। बहनें, स्किन से जुड़ी किसी भी समस्या को दूर करने के लिए एलोवेरा काफ़ी फायदेमंद होता है। औषधीय गुणों से भरपूर एलोवेरा जेल को चेहरे पर लगाने से त्वचा का प्राकृतिक पी एच लेवल बैलेंस में रहने में मदद मिलती है। दाग धब्बे, झाइयों की समस्या दूर हो, चेहरा नेचुरल ग्लो करता है, शाइनिंग करता है। दोस्तों, इसे लगाने के लिए एक कटोरी में दो चम्मच एलोवेरा जेल, आधा चम्मच शहद मिक्स कर ले बहने। मिक्स करने के बाद बहने चेहरे पर करीब पंद्रह से बीस मिनट तक लगा के रखें। बाद में हल्के गुनगुने पानी से साफ कर ले। रोजाना इसे लगाने से झाइयों की समस्या दूर होगी और आपकी स्किन में नेचुरल ग्लोइंग, नेचुरल शाइनिंग आएगी बहने। दोस्तों, कच्चा आलू, जी हाँ बहने, चेहरे पर पड़ी झाइयों को दूर करने के लिए कच्चा आलू का इस्तेमाल काफ़ी कारगर साबित हुआ है। इसके लिए सबसे पहले आलू को धोकर छील ले। अब इसे गोल आकार में काटकर उस पर कुछ बूंद पानी को डालें। फिर उसमें अपने चेहरे की सर्कुलर मोशन में मसाज करें। हल्के हाथों से लगातार दस मिनट तक यह प्रक्रिया दोहराते रहे बहने। ध्यान दें कि आपकी त्वचा को इससे कुछ नुकसान न हो, इसलिए हल्के हाथों से केवल रगड़े। उसके बाद चेहरे पर गुनगुने पानी से साफ कर ले। इसे दिन में कम से कम दो तीन बार आजमाएं। ऐसा करीब एक महीना करने से झाइयों के निशान दूर होने में मदद मिलेगी। आलू में मौजूद पोषक तत्व त्वचा की गहराई में जाकर झाइयों को दूर करने का काम करता है। सेब का सिरका, बहनें आपने सेब के सिरके के बारे में तो जानते ही होंगे।
सेब के सिरके में विटामिन, कैल्शियम, एंटीऑक्साइड, एंटीवायरल और एस्ट्रिजेंट गुण पाए जाते हैं। ऐसे में इसका सेवन करने के साथ चेहरे पर लगाने से कई तरह की स्किन से संबंधित समस्या को दूर किया जा सकता है। खास तौर पर झाइयों की समस्या होने पर सेब का सिरका काफ़ी फायदेमंद होता है बहनें। इसे लगाने के लिए एक कटोरी में सेब के सिरके की कुछ बूंदों को पानी में मिक्स कर कॉटन की मदद से अपने चेहरे पर लगाइए। इसे करीब पाँच मिनट तक लगा रहने दें। बाद में गुनगुने पानी से चेहरे को धो ले। ऐसा लगातार करने से कुछ ही दिनों में झाइयां कम होने लगेंगी। साथ ही झाइयों के कारण उत्पन्न हुई त्वचा जो है आपकी रिपेयर होने लगेगी और चेहरे पे नेचुरल ग्लोइंग शाइनिंग आने लगेगी। बहनों, नींबू का रस स्किन से जुड़ी किसी भी समस्या को निजात दिलाने का रामबाण औषधि है। अगर किसी के चेहरे पर झाइयां पड़ी हो तो इसे दूर करने के लिए नींबू रामबाण की तरह काम करता है। नींबू में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा की गहराई से सफाई कर स्किन से जुड़ी किसी भी परेशानियों को दूर करने में मदद करता है। बहनें, इसे इस्तेमाल करने के लिए एक कटोरी में नींबू की कुछ बूंद और शहद डालकर मिक्स करें। तैयार मिश्रण को चेहरे पर पंद्रह मिनट तक लगाएं। बाद में गुनगुने पानी के साथ साफ कर लें। इस मिश्रण को दिन में दो तीन बार लगाने से आपको फर्क महसूस होगा। बहनों, उम्मीद है बहनों आज की ये वीडियो आपकी जानकारी के लिए ज्ञानवर्धक साबित होगी। आप ऐसे उपाय घरेलू नुस्खों को आजमाएं और अपने चेहरे की रंगत लाएं। इन्हीं सब बातों के साथ मैं ये वीडियो को विराम करता हूँ। धन्यवाद। Thank you.